आज हम आए हैं डॉक्टर परमजीत सिंह धारणीय के पास। इन्होंने ये कुछ पौधे लगाए हैं। ये पौधे हैं जो ये पशुओं के लिए काफ़ी उपयोगी बताए जाते हैं, तो इसके बारे में डॉक्टर परमजीत सिंह धारणीय आपको बताएंगे। डॉक्टर साहब,
नमस्कार सभी चैनल देखने वाले किसान भाई पशुपालकों को नमस्कार। मैं डॉक्टर परमजीत सिंह धारणीय पशुपालन विभाग में वी एल डी ए के तौर पर कार्यरत हूं और मेरा डेयरी फार्म है। ये जो आप पौधे देख रहे हैं ये मोरिंगा के पौधे हैं। इनको मोरिंगा सहजन सुहाजना नाम से बोला जाता है और ये हमारे विभाग की ट्रेनिंग में भी बताया जाता है कि ये एक औषधीय पौधा है। ये बहुत ही गुणकारी है पशुओं के लिए। अगर हम इसको दो सौ तीन सौ ग्राम भी प्रतिदिन पशु की खुराक में दे तो ये बहुत सारे मिनरल्स की पूर्ति करता है, दूध बढ़ाता है, फैट एस एन एफ बढ़ाता है और पशु को बीमारियों से बचाव करता है। ये
तो डॉक्टर साहब हमें ये बताइए कि जो ये पौधे हैं इनका बीज आप कहाँ से लेके आए और इसका जो प्राइस था वो कहाँ से आपने मतलब चेक किया कि इतने का पड़ेगा?
ये एक एकड़ में दो किलोग्राम बीज लगता है। ये मैंने ऑनलाइन ही मंगवाया था, एक हज़ार रुपये किलो बीज मिला था। ख़ास बात इस पौधे की ये है कि एक बार हम इसको लगा दें तो तीस चालीस सालों तक दोबारा लगाने की ज़रूरत नहीं है। ये पहली कटाई के हैं पौधे, आप देख रहे हैं, थोड़े सघन नहीं है, लेकिन अब जैसे इसकी कटाई होगी इनकी फुटार बहुत ज़्यादा होती है। छः महीने बाद आपको इसमें गैप देखने को नहीं मिलेगा।
ठीक है डॉक्टर साहब, आपने हमें इसके बारे में जानकारी दी, तो हमें ये बताइए जो ये पौधा है इसका जो काटने का तरीका है ये कब तक हम कर सकते हैं और कितने समय तक कर सकते हैं?
इसको जब ये हाइट में जब हम नया पौधा लगाते हैं, जब पौधा इतना बड़ा हो जाए जो आप देख रहे हैं, तो इसको हम ज़मीन से एक फुट छोड़कर काट देते हैं।
हाँ जी, हाँ जी।
जैसे ये काटा गया है, इसकी दो फुटार होगी। जितना हम इसको काटेंगे उतना ही ज़्यादा इसकी फुटवार होगी। अभी एक बार काटा है तो एक पौधे से तीन चार पाँच फुटवार निकलती है। अभी हम सब फुटवारों को काटेंगे तो इनकी और फुटार होगी, तो ये ऐसे नीचे से फूटता रहता है। इसमें जब हम इसको बीज को लगाते हैं तो बेसिकली इसको मेंढों पे लगाया जाता है, डोलियां बना के इसको बीज को लगाया जाता है, क्योंकि इस बीज पे पानी ज़्यादा नहीं चाहिए, इसको नमी ही चाहिए। तो हमने इसको मेंढ बना के उस पर लगाया था। उसके बाद में मेंढों की कोई आवश्यकता नहीं है और इसमें बहुत ज़्यादा खादों की भी आवश्यकता नहीं है। जैसे आम फसल चारे में हम डालते हैं डी ए पी, यूरिया, गोबर की खाद हो गई, वो हम जितना डालेंगे उससे इसकी पैदावार पैदावार रहेगी।
अच्छा डॉक्टर साहब, अब हमें ये बताइए कि आपने एक एकड़ में कितने पौधे लगाए हैं, इसके बारे में जानकारी दीजिए।
ये एक एकड़ में लगभग दस हज़ार के करीब पौधे हैं इसके।
ठीक है डॉक्टर साहब, जानकारी देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे चैनल पे बने रहने के लिए चैनल को लाइक व सब्सक्राइब करें और इस जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा किसानों में शेयर करें। धन्यवाद।